जी हाँ, 10th Bihar board 95% का टारगेट। मैं फिर से लेटेस्ट video लेकर आया हूँ भौतिकी physics class10th से most vvi objective question। जैसा कि आपको पता है कि मैंने तीन चैप्टर का video ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब चैनल पर। आप जाकर प्लेलिस्ट या फिर इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। ठीक है, मैंने सारा क्वेश्चन कराया हूँ। आपको मैं इतना बता देता हूँ कि अगर आप मेरे video को देखते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा ही फ़ायदा होगा। ठीक है, तो फिर चलते हैं हम लोग विद्युत धारा से इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, मैं ऑब्जेक्टिव को बताने के बाद मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी सोल्व कराऊंगा और बताऊंगा। ठीक है, तो फिलहाल सबसे पहले टाइम को गवाए हुए चलते हैं विद्युत धारा की तरफ। हाँ, अगर आप मेरे video पर नए आए हैं तो प्लीज़ इस video को और इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें ज़रूर, ताकि मेरे video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके तक पहुंचे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक की तरफ क्या कहता है। कहता है कि परमाणु क्या होता है। ऑप्शन ए उदासीन, बी ऋणात्मक, सी धनात्मक, डी सभी। देखिए परमाणु जो होता है वो उदासीन होता है। अब आपको पता ही होगा कि परमाणु उदासीन क्यों होता है, क्योंकि परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन होता है और उसी नाभिक के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं और किसी भी तत्व की परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है। इसी के कारण वह एक दूसरे को कैंसिल कर देता है और इस तरह से परमाणु पर टोटल आवेश जीरो होता है, अर्थात परमाणु उदासीन होता है। इसलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा ए। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर दो में कहता है कि एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का परिमाण कितना होता है। आपका ऑप्शन ए में कहता है nine point one zero into दस के पावर इकतीस के जी इकतीस कुलाम, और बी में कहता है six point six seven into दस के पावर माइनस सत्ताईस कुलाम, और सी में कहता है one point six zero two into दस के पावर माइनस उन्नीस कुलाम, और डी में सभी। देखिए एक इलेक्ट्रॉन पर यानी एक इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश जो होता है वो आपका सी होगा, यानी कि आपका राइट आंसर होगा one point six zero two into दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम। इसलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा सी। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में कहता है कि कूलाम किसका एसआई मात्रक है। ए विद्युत आवेश, बी विद्युत धारा, सी विद्युत विभव और सी सॉरी डी ऊर्जा। देखिए कूलाम जो है ना वो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक है, याद रखिएगा, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए होगा इस द राइट आंसर। ठीक है,
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर में देखते हैं। कहता है ना कि एक कूलाम विद्युत आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, यानी कि एक कूलाम विद्युत आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन होगा। आपका ऑप्शन ए में six point two five into दस के पावर अठारह, बी में one point six zero two into दस के पावर माइनस उन्नीस, और सी में है nine point one zero into दस के पावर माइनस इकतीस, और डी में ऑल। यानी कि एक कूलाम में विद्युत आवेश का मान निकालना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं, क्योंकि फार्मूला होता है क्यू बराबर एन ई। एन का मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ई का मतलब एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का परिमाण। तो यहाँ से एन बराबर फार्मूला हो जाएगा क्यू बटा ई, और क्यू का मान करा एक कूलाम और ई के वैल्यू रखिएगा one point six zero two into दस पर माइनस उन्नीस, और इसको सोल्व करिएगा काट छट के, तो आपका आएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि option number A right answer होगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर कहता है पाँच में कि एम्पियर सेकेंड किसका मात्रक है? ए एम ए है विद्युत धारा, बी में है विद्युत आवेश, सी में विद्युत विभव और डी में प्रतिरोध। एम्पियर सेकेंड जो है ना वो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होगा, क्योंकि एक कूलाम बराबर एक एम्पियर सेकेंड होता है, ठीक है, तो इसलिए आपका राइट आंसर होगा बी। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है कि निम्नलिखित में किसी वस्तु पर आवेश नहीं हो सकती है। आपका ऑप्शन ए में वन पॉइंट सिक्स इंटू दस के पर माइनस उन्नीस कूलाम, बी में है चार पॉइंट फोर एट इंटू दस के पर माइनस सत्ताईस कूलाम और सी में है एट पॉइंट जीरो इंटू दस के पर माइनस अठारह कूलाम और डी में है सिक्स पॉइंट फाइव इंटू दस के पर माइनस उन्नीस कूलाम। किसी वस्तु पर आवेश का मान नहीं हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा डी। डी जो है किसी भी वस्तु पर आवेश का मान नहीं हो सकता है। तो आप कहिएगा तो कैसे? तो देखिए विद्युत आवेश का एक गुण होता है क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज, जिसका मतलब होता है कि, कि कोई भी बॉडी इलेक्ट्रॉन को लॉस या ग्रहण करता है तो उस बॉडी पर चाहे तो नेगेटिव चार्ज या पॉजिटिव चार्ज आता है और वह नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है वो हमेशा पूर्णांक संख्या होता है। That means कहने का मतलब होता है कि चाहे तो माइनस एक होगा या फिर माइनस टू होगा या माइनस थ्री या प्लस वन या प्लस टू प्लस थ्री हो सकता है, ना कि उस पर भी ना आएगा, मतलब कभी भी दशमलव के रूप में नहीं आता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। लेकिन यहाँ पर डी में देखिएगा, निकालिएगा एन की वैल्यू क्यू बटा ई करके, तो आपका हमेशा यहाँ दशमलव में आएगा, इसीलिए आपका डी यहाँ पर राइट आंसर नहीं होगा। I hope कि आपको समझ में आया, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर सात कहता है कि एटी किसका विमाय सूत्र होता है? ए विद्युत धारा, बी विद्युत विभव, सी विद्युत आवेश, डी ऊर्जा। एटी किसका विद्युत विमाय सूत्र होता है? ए का मतलब एम्पियर, टी का मतलब समय। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा विद्युत आवेश, यानी कि आंसर सी।
चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर आठ कहता है कि एक कूलाम इज इक्वल टू कितना ई एस यू होता है। आपका ऑप्शन है ए में zero point three four into दस के पावर माइनस नौ, बी में थ्री इंटू दस के पावर नाइन और सी में six point two five into दस के पावर अठारह और डी में one point six zero two into दस के पावर माइनस उन्नीस। देखिए एक कूलाम बराबर कितना ई एस यू होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट कहने का मतलब है कि जो ई एस यू है वो कूलाम का, that means विद्युत आवेश का ये सी जी एस यूनिट है, छोटा यूनिट है। तो पूछा एक कूलाम बराबर कितना ई एस यू होगा, तो देखिए आपके यहाँ पर राइट होगा बी, बी यानी कि थ्री इंटू दस के power nine E S U होगा एक कूलाम में।
चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर नौ में कहता है कि किसी वस्तु पर विद्युत आवेश हो सकता है। ऑप्शन ए में धनात्मक, बी में ऋणात्मक, सी में शून्य, डी में सभी। यानी कि विद्युत आवेश किसी वस्तु पर क्या हो सकता है, धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य या सभी। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा डी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस। दस में कहता है कि समजातीय आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं। आपका ऑप्शन है ए आकर्षण, बी विकर्षण, सी दोनों और डी कोई नहीं। समजातीय आवेश जैसे प्लस प्लस माइनस माइनस, तो एक दूसरे को ये विकर्षण करेंगे, यानी कि आपका option number B is the right. देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कहता है कि निम्नलिखित में कौन एक चालक पदार्थ है। आपका ऑप्शन है कच्चा बांस, बी रबड़, सी लकड़ी, डी सोना।
देखिए एक चालक पदार्थ की बात कर रहा है तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा डी सोना, क्योंकि कच्चा बांस एक अर्धचालक पदार्थ है और रबड़ और लकड़ी एक प्रकार की अचालक पदार्थ है। लेकिन यहाँ पर पूछा है चालक पदार्थ, इसलिए आपका राइट आंसर होगा डी यानी कि सोना। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। बारह में कहता है कि निम्नलिखित में सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ है। सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ क्या सा है? आपका ऑप्शन ए ए में है सोना, बी में है चांदी, सी में तांबा, डी में एल्यूमिनियम। देखिए सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ चांदी को कहा गया, इस बात को याद रखिएगा, सोना मत मारिएगा, इसलिए आपको यहाँ पर राइट आंसर होगा बी। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह में कहता है कि विद्युत आवेश की दर को कहते हैं, क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है विद्युत विभव, बी में विद्युत धारा, सी में प्रतिरोध और डी में विभवांतर। विद्युत आवेश की दर को यानी कि क्यू बटा टी, आपका राइट आंसर होगा विद्युत धारा, क्योंकि आई बराबर होता है क्यू बटा टी, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है कि विद्युत धारा का मात्रक होता है। आपका ऑप्शन ए में एम्पियर, बी में कुलाम, सी में ओम और डी में जूल। विद्युत धारा का मात्रक पूछा है तो इसलिए आपका ऑप्शन होगा ए, एम्पियर होता है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है कि एम्पियर प्रति मिनट किसका मात्रक है? आपका ऑप्शन ए है विद्युत आवेश, बी में है विद्युत धारा और सी में है प्रतिरोधकता और डी में है चालकता। कह रहा है एम्पियर प्रति मिनट किसका मात्रक होगा? तो देखिए एम्पियर एक सेकेंड होता है ना विद्युत आवेश का, तो एम्पियर प्रति मिनट भी समझिए उसी का होगा, यानी कि आपका राइट आंसर होगा ए, विद्युत आवेश।
क्वेश्चन नंबर आठ का आता है कि अनंत पर विद्युत विभव का मान होता है। आपका ऑप्शन ए अनंत, बी शून्य, सी अढ़ाई सौ वोल्ट और डी में से कोई नहीं। अनंत पर विद्युत विभव का मान आपका होता है शून्य, क्योंकि वहां पर कार्य भी शून्य होता है, इस बात को याद रखिएगा।
देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है कि भी क्यू और यू में सही संबंध क्या है? आपका ऑप्शन ए में भी बराबर यू क्यू और बी में आ, यू बराबर भी क्यू और सी में क्यू बराबर भी यू. देखिए भी क्यू यू में जो सही संबंध है वो बी है ऑप्शन, यानी कि आपका राइट आंसर होगा बी, यानी कि यू बराबर भी क्यू। अगला क्वेश्चन है कि अठारह में कहता है कि एक वोल्ट डॉट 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 के बराबर होता है। आपका ऑप्शन है एक जूल पर कुलाम, बी में है एक कुलाम पर सेकेंड, सी में है दस के पावर सेवन जूल, डी में इनमें से कोई नहीं। एक वोल्ट किसके बराबर होता है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा ए, that means एक जूल पर कुलाम।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आता है कि चालक तार में विद्युत विभव का क्या कार्य होता है? आपका ऑप्शन ए में इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा प्रदान करना, बी में इलेक्ट्रॉन को गति कराना और सी में दोनों या डी में इलेक्ट्रॉन को रोकना। देखिए चालक तार में विद्युत विभव का जो कार्य होता है ना, इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा भी प्रदान करना होता है और इलेक्ट्रॉन को गति भी कराना होता है, यानी कि आपका यहाँ पर ऑप्शन सी होगा दोनों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस में कहता है कि विद्युत धारा मापने की युक्ति को कहते हैं, क्या कहते हैं विद्युत धारा को मापने वाला युक्ति को? आपका ऑप्शन ए में आमीटर, बी में वोल्ट मीटर, सी में दोनों, डी में स्पीडोमीटर। देखियो विद्युत धारा को मापने की युक्ति को आमीटर कहते हैं, इसको नाम है दूसरा ए मीटर भी कहते हैं, ठीक है। तो आ मीटर है चाहे ए मीटर है, कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि, यानी कि आपका ऑप्शन ए राइट होगा, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस में कहता है कि विद्युत परिपथ में श्रेणी क्रम में किस युक्ति को जोड़ा जाता है? आपका ऑप्शन ए में वोल्ट मीटर, बी में ए मीटर और सी में गैल्वेनोमीटर और डी में सभी।
श्रेणी क्रम में किस युक्ति को जोड़ा जाता है? यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ए मीटर। ए मीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है विद्युत धारा को मापने के लिए। क्वेश्चन नंबर 22 में कहता है कि वोल्ट मीटर विद्युत परिपथ में क्या मापता है? आपका ऑप्शन है विद्युत धारा, बी में विभवांतर, सी में प्रतिरोध और डी में इनमें कोई नहीं। वोल्ट मीटर क्या मापता है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर मापता है, यानी कि B, B is the right. Question number तेईस कहता है कि वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है? आपका यहाँ पर ए में ऑप्शन है श्रेणी क्रम, बी में है समांतर क्रम, सी में दोनों, डी में है इनमें कोई नहीं। वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है वोल्ट मीटर को? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बी, समांतर क्रम में। क्वेश्चन नंबर 24 में कहता है कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला युक्ति को क्या कहते हैं? आपका ऑप्शन ए में जनित्र, बी में मोटर, सी में विद्युत सेल, डी में विद्युत बल्ब। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का कार्य करता है, यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा विद्युत सेल यानी बैटरी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन नंबर 25 में कहता है कि विद्युत परिपथ में विभवांतर बनाए रखने का कार्य करता है। आपका ऑप्शन ए में जनित्र, बी में मोटर, सी में विद्युत सेल, डी में सभी। विभवांतर बनाए रखने का कार्य करता है यहाँ पर सी, यानी कि सी इज द राइट विद्युत सेल।
देखिए क्वेश्चन नंबर 26 कहता है कि टॉर्च या घड़ी में उपयोग होने वाली कौन सी सेल होती है? आपका ऑप्शन में ए में प्राथमिक सेल, बी में द्वितीय सेल, सी में दोनों, डी में इनमें कोई नहीं। टॉर्च या घड़ी में उपयोग होने वाला आपका होता है ए, यानी कि प्राथमिक सेल होता है, यानी कि A option number is the right, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन नंबर 27 में कहता है कि ओम के नियम में क्या निहित रहता है? आपका ऑप्शन में विद्युत धारा, बी में विद्युत आवेश, सी में विद्युत विभव, सी में डी में तापमान।
ओम के नियम में क्या निहित रहता है, नियत कांस्टेंट क्या रहता है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन होगा डी, यानी कि तापमान सही होगा, ठीक है।
ओम साहब का समीकरण है। क्वेश्चन नंबर 28 में कहता है ओम साहब का समीकरण है। आपका ऑप्शन ए में V बराबर डब्ल्यू बटा क्यू, बी में है यू बराबर वी क्यू और सी में V बराबर आई आर और डी में है आई बराबर वी आर. तो देखिए ओम साहब का नियम क्या कहता है? कहता है V समानुपाती आई, और जब समानुपाती को हटाते हैं तो आर कांस्टेंट आता है, तो इस तरह से V बराबर आई आर, यानी कि आपका option C is the right होगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 19 कहता है कि विद्युत परिपथ के प्रतिरोधक को किस क्रम में जोड़ा जाता है? आपका ऑप्शन ए में श्रेणी क्रम, बी में समांतर क्रम, सी में दोनों, डी में इनमें से कोई नहीं। देखिए आपका जो राइट आंसर होगा सी दोनों होगा। प्रतिरोधक को श्रेणी क्रम और समांतर क्रम दोनों में जोड़ा जाता है, इसलिए C is the right.
Question number 30 में कहता है कि प्रतिरोध का मात्रक होता है। आपका ऑप्शन में ए है ओम, बी में वोल्ट पर एम्पियर, सी में KG metre square per second Q ampere square, D में सभी। प्रतिरोध का सही मात्रक पूछ रहा था, यानी कि आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा D, D is the right, क्योंकि यहाँ पर सबका मात्रक सभी जो है वो प्रतिरोध का मात्रक है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 31 कहता है कि चालक तार की प्रतिरोध कितने बातों पर निर्भर करता है? आपका ऑप्शन ए दो, बी है तीन, सी है चार, डी है पाँच।
चालक तार की प्रतिरोध चार बातों पर निर्भर करता है। मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि पहला जो है वो चालक तार की लंबाई पर, दूसरा चालक तार की मोटाई या अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, और तीसरा चालक पदार्थ की प्रकृति यानी कि चालक पदार्थ किस किस चीज़ का बना हुआ है, और चौथा है चालक तार की तापमान पर। ये चार बातों पर निर्भर करता है चालक तार की प्रतिरोध, ठीक है। इसलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा C, C is the right answer.
चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए बत्तीस में कहता है कि यदि चालक तार में विद्युत धारा को बढ़ा दी जाए तो प्रतिरोध क्या होगा। आपका ऑप्शन ए में है बढ़ जाएगा, बी में है घट जाएगा, सी में समान रहेगा, डी में सभी। चालक तार में विद्युत धारा को बढ़ा दी जाएगी तो प्रतिरोध क्या होगा, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन रहेगा सी समान रहेगा, क्योंकि किसी भी चालक तार के दो बीच दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर और उसी चालक तार से प्रवाहित विद्युत धारा प्रतिरोध पर डिपेंड नहीं करता है, क्योंकि प्रतिरोध सिर्फ चार बातों पर निर्भर करता है जो कि मैंने अभी जस्ट बताया, ठीक है। तो इसीलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा सी समान रहेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस कहता है कि यदि चालक तार की लंबाई दुगनी कर दी जाए तो उसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या होगा। आपका ऑप्शन ए में दुगना हो जाएगी, बी में आधा हो जाएगी, सी में दोनों और डी में चार गुना हो जाएगी। देखिए चालक तार की लंबाई को दुगना करने से उसका क्षेत्रफल आधा हो जाता है, याद रखिएगा। तो इसीलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कहता है कि प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है। आपका ऑप्शन ए में ओम, बी में ओम मीटर, सी में KG metre square per second square ampere और डी में है जूल। देखिए प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक होता है ओम मीटर, यानी कि यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस पैंतीस में कहता है कि आर ओम वाले एक चालक तार की मोटाई आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध क्या होगा। आपका ऑप्शन ए है टू आर हो जाएगा, बी आर बाई टू हो जाएगा और सी में है फोर आर हो जाएगा और डी में आर बटा फोर हो जाएगा। आर ओम वाले एक चालक तार की मोटाई को आधी कर दी जाती है तो याद रखिएगा उसकी प्रतिरोध दुगना हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ए।
देखिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस कहता है कि आर वन और are to का समतुल्य प्रतिरोध का सूत्र समांतर क्रम में होता है। आपका ऑप्शन ए में है आर ई बराबर R one plus R two भागा R one into R two, और बी में आर ई बराबर R one into R two भागा R one plus R two, और सी में है दोनों, डी में इनमें से कोई नहीं। देखिए दो प्रतिरोध के लिए समांतर क्रम संयोजन में समतुल्य प्रतिरोध का जो फार्मूला होगा वो आपका राइट आंसर बी होगा, यानी आर ई बराबर R one into R two भागा R one plus R two, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस में कहता है कि प्रतिरोधकों के किस क्रम में प्रत्येक प्रतिरोधक के बीच का विभवांतर समान रहता है। आपका ऑप्शन है ए में समांतर क्रम, बी में है श्रेणी क्रम, सी में है दोनों, डी में है इनमें कोई नहीं।
कह रहा है ना कि विभवांतर समान रहेगा किस क्रम में प्रतिरोधकों को, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा समांतर क्रम में। देखिए जब समांतर क्रम में प्रतिरोध को जोड़ा जाता है तो उस कंडीशन में प्रतिरोधकों के बीच का विभवांतर एक समान रहता है, लेकिन विभान लेकिन यहाँ पर आपका विद्युत धारा बढ़ जाएगा, जबकि श्रेणी क्रम में विभवांतर अलग-अलग होता है और विद्युत धारा एक समान रहता है। इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। इसलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा ए समांतर क्रम में।
देखिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस कहता है कि चालक तार में उत्पन्न ऊष्मा किस पर निर्भर करता है। आपका ऑप्शन ए है विद्युत धारा पर, बी में प्रतिरोध पर, सी में समय पर, डी में है सभी पर। देखिए चालक तार में उत्पन्न ऊष्मा जो होता है ना वो सभी पर निर्भर करता है, क्योंकि फार्मूला होता है एच बराबर आई स्क्वायर आर टी, जो सुल जूल साहब के नियम से प्राप्त होता था। I hope कि आप पढ़े होंगे, तो इसलिए आपका यहाँ पर राइट होगा सभी पर, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर उनचालीस कहता है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक है। आपका ऑप्शन में ए वाट, बी में जूल पर सेकेंड, सी में दोनों, डी में इनमें से कोई नहीं। तो विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक होता है वाट भी और जूल पर सेकेंड भी, इसलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा सी दोनों, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन नंबर 40 में क्या कहता है, कहता है कि एक एचपी बराबर के बराबर होता है डॉट डॉट कितना होता है, यहाँ पर कितना भराएगा। एचपी मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि विद्युत शक्ति का व्यावसायिक मात्रक होता है एचपी, हस हस्व पावर, यानी कि कहने हॉर्स पावर कहने का मतलब होता है हस्व शक्ति, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि एक एचपी में कितना वाट होता है। आपका ऑप्शन ए में है 440 वाट, बी में 746 वाट, सी में 250 वाट और डी में 150 वाट। देखिए आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होगा बी होगा, 746 वाट एक एचपी में होता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस के निम्नलिखित में विद्युत शक्ति का सूत्र नहीं है। आपका ऑप्शन में ए बराबर पी बराबर आई स्क्वायर आर और बी में है पी बराबर आई बी और सी में है पी बराबर we square बटा आर और डी में है पी बराबर आई स्क्वायर टी। आपका विद्युत शक्ति का सूत्र कौन नहीं है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा डी, पी बराबर आर स्क्वायर टी नहीं है शक्ति का, ठीक है, इसलिए आपका राइट आंसर होगा डी।
क्वेश्चन नंबर बयालीस में कहता है कि विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक क्या होता है। आपका ऑप्शन में ए है जूल, बी में आर्ग, सी में किलो वाट आवर और डी में सभी। तो व्यावसायिक मात्रक आपका होगा सी किलो वाट आवर, याद रखिएगा विद्युत ऊर्जा का मात्रक।
देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतालीस में कहता है कि एक यूनिट बराबर डॉट डॉट के बराबर होता है। आपका ऑप्शन ए में दस के पावर सेवन जूल, बी में थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर सिक्स जूल और सी में एक हज़ार जूल और डी में छत्तीस सौ जूल। एक यूनिट में मतलब कितना जूल होता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बी, थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर सिक्स जूल होगा, ठीक है। आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं यहाँ पर कि एक बायोट, ठीक है ना, या फिर एक यूनिट या एक किलोवाट आवर या एक हज़ार वाट आवर सब बराबर होता है थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर सिक्स जूल के, ठीक है। ये आप याद रखिएगा, आपको बहुत जरूरी देगा, काम देगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कहता है चौवालीस में कि नाइक्रोम कितने धातुओं का मिश्रण होता है। आपका ऑप्शन में है दो, बी में है तीन, सी में है चार, डी में है पाँच।
तो याद रखिएगा नाइक्रोम जो होता है ना चार धातुओं का मिश्रण होता है। कौन कौन तो मैं नीचे लिख दिया हूँ, निकेल, क्रोमियम, लोहा, मैग्नीज, ठीक है। तो इसलिए आगे यहाँ पर राइट आपका आंसर होगा चार, यानी कि option number C. Question number पैंतालीस कहता है कि विद्युत बल्ब के अंदर फिलामेंट किसका बना होता है? आपका ऑप्शन है nichrome, B chromium, C tungsten, D steel. तो विद्युत बल्ब के अंदर फिलामेंट जो होता है वो टंगस्टन नामक धातु का बना होता है, याद रखिएगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन सी राइट होगा, ठीक है।
चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर छियालीस कहता है कि तापन अवयव का गलनांक और प्रतिरोधकता होता है। आपका ऑप्शन ए है उच्च, बी है निम्न, सी है दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं। क्या होता है उसका गलनांक और प्रतिरोधकता? तो बोलेंगे उच्च होता है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। तापन अवयव का मतलब होता है कि जहां से उष्मा उत्पन्न होता है, जैसे आयरन की निचले सतह से उत्पन्न होता है, हीटर हो गया, ठीक है ना, उस सब के गलनांक उच्च बनाया जाता है ताकि वो गले नहीं, इस बात को याद रखना। इसलिए आपका आंसर होगा यहाँ पर ही ए ऑप्शन नंबर।
चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस क्या कहता है। कहता है कि नाइक्रोम की प्रतिरोधकता क्या होती है? आपका ऑप्शन ए में उच्च, बी में निम्न, सी में दोनों, डी में इनमें से कोई नहीं। देखिए नाइक्रोम की जो प्रतिरोधकता जो होती है वो काफ़ी उच्च होती है, इस बात को याद रखना। तभी वो, तभी वो क्या करता है ना कि अच्छा उष्मा उत्पन्न कर पाता है इसी के कारण से। और इस बात को भी याद रखना कि इसकी गलनांक भी काफ़ी उच्च होता है, तो इसीलिए यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो ए होगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर कहता है अड़तालीस में कि विद्युत बल्ब के अंदर कौन सी गैस भरी जाती है? आपका ऑप्शन ए है सक्रिय गैस, बी है निष्क्रिय गैस, सी है दोनों, डी में भारी गैस। देखिए विद्युत बल्ब के अंदर जो निष्क्रिय गैस भरी जाती है, आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं, जैसे में आर्गन हो गया, ठीक है ना, नाइट्रोजन हो गया, ये सारे गैसें विद्युत बल्ब के अंदर डाली जाती है निम्न दाब पर। ऐसा इसलिए ना ताकि कि संवहन की क्रिया में उष्मा की हानि ना हो और अच्छा उष्मा और प्रकाश उत्पन्न करे। इसलिए बात को याद रखना, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर राइट जो होगा वो बी होगा, निष्क्रिय गैस। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर उनचास कहता है कि विद्युत बल्ब के अंदर टंगस्टन का बना फिलामेंट का गलनांक कितना होता है? आपका ऑप्शन है ए बत्तीस सौ डिग्री सेल्सियस, बी चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस, सी अड़तीस सौ डिग्री सेल्सियस, डी इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पर जो आपका राइट होगा वो सी अड़तीस सौ डिग्री सेल्सियस इसका गलनांक होता है। जो फिलामेंट का जो होता है, फिलामेंट जो टंगस्टन का बना होता है उसका गलनांक काफ़ी ऊंच होता है, करीब से करीब अड़तीस सौ डिग्री सेल्सियस, याद रखिएगा। आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जब टंगस्टन को सत्ताईस सौ डिग्री सेल्सियस प्राप्त होता है तो ये स्वेद प्राप्त कर लेता है, ठीक है, और इसकी जो प्रतिरोधकता होता है वो कम होता है, लेकिन इसकी जो क्या होती है प्रतिरोध होता है वो काफ़ी उच्च होता है, इसकी वजह से यह उष्मा ज़्यादा उत्पन्न करता है, इस बात को याद रखना, ठीक है।
चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर पचास का आता है कि हमारे घरों में विद्युत परिपथ किस क्रम में जुड़े होते हैं। आपका ऑप्शन ए है समांतर क्रम, बी है श्रेणी क्रम, सी है दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। देखिए हमारे घरों में जो विद्युत परिपथ को जो जोड़ा जाता है वो समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ए। आपको पता ही होगा क्यों, ठीक है।
चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर इक्यावन में कहता है कि हमारे घरों के विद्युत परिपथ के विद्युत फ्यूज को किस क्रम में जोड़ा जाता है। आपका ऑप्शन ए में श्रेणी क्रम, बी में समांतर क्रम, सी में दोनों, डी में इनमें से कोई नहीं। तो विद्युत फ्यूज को हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, इस बात को याद रखना, ठीक है। आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं कि हमारे तार के जो गर्म तार होते हैं जिसे फेस वायर कहते हैं, उसी वायर में विद्युत फ्यूज को जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में, याद रखना। और जो विद्युत फ्यूज के जो अंदर में जो तार रहता है, वो जो तार रहता है ना, उसकी जो गलनांक और जो प्रतिरोधकता होता है वो दोनों को दोनों क्या होता है, निम्न होता है, इस बात को याद रखना। इसकी गलनांक बहुत कम होता है, ठीक है, लेकिन इसकी सॉरी प्रतिरोधकता थोड़ा ज़्यादा होता है, प्रतिरोधकता क्या होता है, ज़्यादा होता है, इस बात को याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला कहता है कि बावन में कि जब किसी तार में विद्युत धारा होती है तब वह कण होते हैं। आपका ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन, बी परमाणु, सी प्रोटॉन और डी सभी। मतलब विद्युत धारा कब होता है? जब इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है, इसलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा ए, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर तिरपन कहता है कि विद्युत वाहक बल का एसआई मात्रक क्या होता है। देखिए विद्युत वाहक बल एक बल नहीं है, बल्कि जानते क्या है, पोटेंशियल है, इसीलिए यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा बी वोल्ट होगा, ठीक है, इस बात को याद रखना। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन में कहता है कि किसी परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदलने, बदल देता है वह कहलाता है। किसी परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदल दे। आपका ऑप्शन ए धारा, बी में विभवांतर, सी में प्रतिरोध और डी में शक्ति। देखिए आपको याद रखना चाहिए कि ऊर्जा को, विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदलने का काम प्रतिरोध करता है, ठीक है, तो इसलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा सी।
चलिए क्वेश्चन नंबर पचपन को देखते हैं। कहता है कि निम्नलिखित में कौन मात्रक वाट के बराबर नहीं है। आपका ऑप्शन ए है जूल पर सेकेंड, बी में है वोल्ट एम्पियर, सी में एम्पियर स्क्वायर ओम और डी में है वोल्ट स्क्वायर ओम। देखिए कौन सा मात्रक वोल्ट वाट के बराबर नहीं है, ठीक है ना, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा डी वोल्ट स्क्वायर ओम। ये वाट का मात्रक नहीं है, ना वाट के बराबर होता है, ठीक है, इसलिए याद रखिएगा।
चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर छप्पन कहता है कि आर प्रतिरोध के तार के किसी टुकड़े को पांच बराबर भागों के काट जाता है और इन टुकड़ों को समांतर क्रम में संयोजित किया जाता है तो आर बटा आर डैश, आर डैश का मतलब होता है आर ई एक समतुल्य प्रतिरोध, ठीक है, का अनुपात का मान निकालना है, ठीक है। तो देखिए ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है पिछले, पिछले बार में। आपका ऑप्शन ए में पच्चीस, बी में पाँच, सी में एक बटा पाँच, डी में एक बटा पच्चीस। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ए पच्चीस होगा, ठीक है। मैं इसका सोल्यूशन कर दिया हूँ, आप नीचे देख सकते हैं, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं संतावन को क्या कहता है। कहता है कि किसी बल्ब से एक मिनट में 120 कूलाम आवेश प्रवाहित होता है तो विद्युत धारा का मान क्या होगा। आपका ऑप्शन ए चार एम्पियर, बी तीन एम्पियर और सी दो एम्पियर और डी पाँच एम्पियर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो सी दो एम्पियर होगा। अब कैसे, तो यहाँ पर मैं नीचे सोल्यूशन कर दिया हूँ। जैसे हम देखिए आपका दिया विद्युत आवेश यानी कि क्यू का मान दिया हुआ है कितना, 120 कूलाम, और समय कितना दिया हुआ है वन मिनट। तो वन मिनट में कितना सेकेंड होता है, साठ सेकेंड। तो विद्युत धारा आई बराबर फार्मूला क्या होता है, क्यू बटा टी, यानी 120 बटा क्या हो जाएगा साठ, और डिवाइड करिएगा तो कितना आएगा दो एम्पियर विद्युत धारा, ठीक है।
तो अब हम लोग करते हैं video को समाप्त, ठीक है। विद्युत धारा से इतना ही है। vvvi objective question मैंने आपको कराया। अगर video अच्छी लगती है तो ज़रूर video को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि मेरे video का नोटिफिकेशन आपके तक पहुंचे, ठीक है। तो मैं अगले लेटेस्ट video को जल्द ही अपलोड करूंगा अगले चैप्टर का। तब तक के लिए मिलते हैं अगले video में।